नमस्कार दोस्तों, इंडियन हल्टिप्स में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम बताने वाले है एक नुस्का और जिसके इस्तमाल से आपका बालों को तेज, लंबा, घना, काला और मजबूत कर सकते हैं जि हा दोस्तों, ये नुस्के के बारे में जानने के लिए एक वीडियो आन तक देखिए उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल का बेल बटन तबाना ना भूले आपका बालों का सब समस्याओं को दूर करने के लिए ये नुस्का बहुत फाइदामंद है हर कोई चाहता है कि खासकर महिलाओं चाहता है कि उनके बाल लंबे, घना, काले और मजबूत हो ये एक इस्तमाल किया नुस्का है इस नुस्के का इस्तमाल से आपका बाल हमेशा के लिए लंभा, गना, काला और मजबूत बन जाएगा और इस नुस्के के मदद से आपका बाल ज्यादा सफेद नहीं होगा बहुत लोग है आज कल दिखने में आते हैं कि कम उम्र में ही उनका बाल सफेद हो जाता है लेकिन इस नुस्के का इस्तमाल करने के बाद आपका बाल जल्द सफेद नहीं होगा इस नुस्के को बनाने के लिए आपको चाहिए मेती का दाना, दो स्पून और 50 ग्राम नारियल का तेल अब आपको इस नुस्के को करने का तरीका बताते हैं आपको चाहिए एक glass container अब इस glass container में 50 gram नारियल का तेल डालीए उसके बाद मेती के दाने को थोड़ा सा crush करके उसमें डाल दीजे और इसको कम से कम 4 हफते तक इस glass container में टाइट से बंद करके टक दीजे और इसको एक महिने तक बिल्कूर ऐसा ही रखे एक हफते के बाद हर हफते इस तेल को आप थोड़ा सा हाला दे और वापिस रखते आपको 4 हफते भी इस तरह करना है एक महिने के बाद इस तेल को आप अपने बालों पर लगाना है जब भी आप आप नहते हैं आप उससे पहले तीन या चार गंटे के पहले ये तेल आपका बालों पर लगाना है तब बाद में शांपू करके नहना है इस तरह आप एक हफ़ते में तीन बार जरूर करें इस नुसके को इस्तमाल करने से आपका बाल नंभा, गना, काला और बजबुत हो जाएगा इसका कोई साइड एफेक्ट्स नहीं है ये नाचुरल और आयुर्वेदिक क्रमीडी है तो दोस्तों ये ता हमारा एवीडियो मानते हैं कि एवीडियो आपको मदरत आएगा हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेर करें और कमेंट करना ना भूले फिर नया वीडियो में नया टॉपिक के साथ मिलते हैं तब तक के लिए स्वस्त रहे, मस्त रहे और कुश रहे, धन्यवाद